हाई दोस्तो मैं सुखवी हमारी यूटूब चैनल में आपका स्वागत है दोस्तो आज की क्लास बहुत ही बैतरीन क्लास है उन लोगों के लिए जो अंग्रेजी में नाम लिखना पड़ना बिल्कुल नहीं आता जिन है देखिए अंग्रेजी में नाम लिखने पड़ने के ल पढ़ सकते हैं देखें आपको अगर पता है कसे क्या लिखते हैं के लिखते हैं तो अगर कहीं किसी नाम में का आया तो आप आराम से लिख सकते हैं कसे के और अगर के लिखा है तो आप उसे आराम से पढ़ सकते हैं तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं अगर अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बैल आइकन भी दबा दीजिए और अगर आप अंग्रेजी पढ़ना सीखना चाहते हैं तो प्लीज ये वीडियो को लाज तक एक बार जरूर देखें दिखिए अ को हम लिखते हैं ए से किस से ए से अ से लेकर अ तक ये हमारे स्वर होते हैं पहले हम स्वर सीखेंगे उनके बाद हम ब्याजन सीखेंगे अ से हम लिखते हैं ए आ से हम लिखेंगे डबल ए ए ए से लिखेंगे हम आई इ बड़ी E से लिखेंगे हम डबल E O छोटे U से लिखेंगे हम U U बड़े U से लिखेंगे हम डबल O A छोटी A से लिखेंगे हम A E I बड़ी A से लिखेंगे A I O छोटे O से लिखेंगे O O और बड़े O से लिखेंगे हम A-U अंग, छोटी अंग से लिखेंगे हम A-N अह, बड़ी अंग से लिखेंगे हम A-H इसके बाद में एक हमारा होता है रे इसको हम पढ़ते हैं रे रे को हम लिखते हैं R-I से किसे? R-I से और इसके बाद है स्र इसको हम लिखते हैं SHRA ठीक है इस तरह से हम इनको लिखते हैं तो चलिए दोस्तों अब बढ़ते हैं आगे बेंजन की ओर कसे लेकर ग्या तक हमारे बेंजन होते हैं और इनहीं बेंजनों पर स्वरक्वी मात्राइं लगती हैं तब इनका सांड बदलता है तो अभी हम लिखेंगे कसे के लिखेंगे के लेकिन हमेशा द्यान रखना आगे में हम आपको सिखाएंगे कि जब भी हम हिंदी नाम को अंग्रेजी में लिखते हैं अगर किसी अक्छर पर A की मात्रा नहीं है फिर भी हम A लगाते हैं तो वो आगे की वीडियो में हम आपको सिखाएंगे क, क से लिखेंगे हम क, ख, क, H ग, जी, ग, जी, H इसको हम पढ़ते हैं गा गा से लिखेंगे हम N, G च, सी, H च, सी, डबल, H ज, जे, ज, जे, एच इय, वाई, एन, त ती, थ, ती, एच ड, डी, ढ ध, दी, एच अड, एन, त, ती थ, T, H द, द से लिखेंगे हम D ध, द से लिखेंगे हम D, H न, न से लिखेंगे हम N प, प से लिखेंगे हम P फ, प, H F भी लिखते हैं B B B B H M M I Y R R L L W V SH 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 H H CHE KSH TR TR GY इस तरह से हम हिंदी Word माला को अंग्रेजी में लिखते हैं इसलिए हम सीखते हैं इसको क्योंकि जब भी हम हिंदी नामों को अंग्रेजी में लिखेंगे तो हम इसी के माध्यम से हिंदी नाम को अंग्रेजी में लिखते हैं तो ये किलास बहुत जरूरी थी आपके लिए आप इसको नोटिस कर लीजिए कहीं पर और आराम से इसको याद कर लीजिए झाल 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 झाल